इंदोर से हर साल हजारों लोग दीपावली वच्छत त्योहर मनाने के लिए अपने घर जाते हैं लेकिन आने जाने में काफी समस्या होती है इन्ही परेशानियों को दूर करने के लिए पश्रीमीर रेलवे ने विशेश तयारियां शुरू कर दी है त्योहरी सीजन में इंदोर से अन्य शेहरों के लिए रोज 125 ट्रेने संचालित होंगी इंदोर मद्रपदेश की आर्थिक राजधानी है इंदोर के पास ही पीथम पूर भी है लाखों लोग इंदोनों शेहरों में नौकरी करते हैं सबसे बड़े तयोहर के मौके पर हर कोई अपने घर जाना चाता है लेकिन ट्रेन में आरक्षन नहीं मलता इससे अपने घर जाने में परेशानिया होती है पशिम रेलवे ने इंदोर से पटना और आसपास के शेहरों में जाने के लिए मुंबई से 16 विशेश ट्रेने संचालित की वहीं इंदोर से पटना के लिए 3 ट्रेने चलती है इनमें अधिरिक्ट कोच लगाए जाएंगे और एक अनुमान के मताबिक इंदोर रेलवे स्टेशन से 50,000 यात्री रोजाना सफर करते हैं देखेगा कि जो रेलवे हैं खासकर त्यवहार को और जो भी हॉलेडे होते हैं उस पर बिसेश ट्रेन चलाने की वश्ता करती है तो इस बार पश्चिम रेलवे ने इस दिवाली को ध्यान में रखते हुए दिवाली और छट को ध्यान में रखते हुए करीब 15 बिसेश ट्रेन चलाने की वश्ता की है जो मुंबई साइट से चलेंगी और हमारे इंदौर की बात करें तो इंदौर से हमारे तीन ट्रेन हैं एक तो डॉक्टर मेटकरनगर से जो बांदा जाती है वो है इसके बाद एक इंदौर से हम लोग पटना के लिए रवाना करेंगे वो चार दिन रहीगी मतलब सब्सक्रा में एक दिन रहेगी लेकिन चार फेरे रहेंगे उसके और इसके अलाबा एक ट्रेन और है जो पटना के लिए उसके बारे फेरे अलग से हैं तो कुल मिलाके यह 16 फेरे रहेंगे पटना के लिए और जो बांदरा के लिए है वो भी चल रही है तो यह ट्रेन नवंबर की फर्स बीक तक चलेंगी पहले हमारे इंडोर स्टेशन की बात करें तो आने जाने का यहां का ओसत करीब 30 से 40 हजार प्रति दिन रहता है यात्रियों का और करीब 108 गारिया हैं जो चलती हैं लेकिन जे 20 गारियां को एंक्लूट कर दिया जाए तो यह 700 गारिया हो जाती हैं करीब और इनके चलने से जो आने और जाने वालों की तदयाए 50 हजार से उपर निकल जाती है तो उसके मद्दे नजर हम लोगोंने 21 जोड़े टेनों के अंदर भी हम लोगोंने एक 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 अडिसनल कोच लगाया है जिसे की यात्रियों को आरेक्शन मिल पाएं और यह जो विशे ऑसन दयार